हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज हम आए हैं पटना के हिस्टोरिकल मोनूमेंट जो कि है golghar. जी हाँ, ये देखिए मेरे सामने ये आपको दिख रहा है golghar. इसको 1786 में अंग्रेजी हुकूमत द्वारा बनवाया गया था। आइए अंदर चलते हैं और इसके बारे में और जानते हैं। यहाँ पे इसका ये मेन गेट है, इसी के बराबर में ये टिकट घर है। यहाँ से मैंने टिकट लिया। ये देखिए मेरे हाथ में ये टिकट है, दस रुपये पर पर्सन टिकट है। आइए अंदर चलते हैं और इसके अंदर जाके देखते हैं। यहाँ पे गेट पे मेरे से गार्ड ने टिकट लिया, चेक किया वहाँ पे, हल्का सा फाड़ के फिर मेरे को अंदर भेज दिया। जी हाँ, हम ये हम अंदर आ गए हैं और ये हमारे सामने यहाँ पे golghar है। golghar का निर्माण अनाज भंडारण के लिए कराया गया था अंग्रेजों सरकार द्वारा। अब आप सोच रहे होंगे कि अंग्रेज़ों को क्या ज़रूरत पड़ी थी इतना अनाज भंडारण कराने के लिए। हुआ ये था कि 1770 में बिहार और बंगाल इस एरिए में एक बहुत बड़ा भयंकर अकाल पड़ा था, जिसमें कहा जाता है लगभग एक करोड़ लोग चपेट में आए थे उसकी, जिसको देखते हुए उस टाइम के यहाँ के तत्काल ब्रिटिश गवर्नर वारन हेस्टिंग्स ने ब्रिटिश सरकार को आवेदन किया कि यहाँ पे हमें एक अनाज भंडारण बनो के लिए golghar बनवाना चाहिए। उस टाइम के British engineer captain John Grierson को ये कार्य दिया गया golghar बनाने का। golghar को बनाने का कार्य सत्रह सौ चौरासी में शुरू किया गया और सत्रह सौ छियासी में ये कंप्लीट हो गया। महज तीस महीनों में इसको बना के पूरा किया गया। golghar की ऊंचाई उनतीस मीटर और चौड़ाई एक सौ उनतीस मीटर बताई जाती है। और इस स्ट्रक्चर की जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि ये स्ट्रक्चर बिना किसी पिलर के बनाया गया है। जी हाँ, ये जो इसकी गोलाई दी गई है बिना किसी पिलर के दी गई है। इसमें दो तरफ से सीढ़ियाँ दी गई हैं, जिसमें कि आपके 145 सीढ़ियाँ चढ़कर आप इसके ऊपर तक पहुँच सकते हैं। ये अपने समय की सबसे ऊंची बिल्डिंग थी पटना की, जिस पर चढ़कर आप गंगा नदी से लेके महात्मा गांधी ग्राउंड से लेके पूरे पटना शहर के का नज़ारा देख सकते थे। golghar की दीवारें 3.6 मीटर मोटी हैं और इसमें चार गेट दिए गए हैं। और golghar के टॉप पर दो फीट और सात इंच का एक होल दिया गया था, जिससे अनाज डाला जाता था। मज़दूर एक तरफ की सीढ़ियों से ऊपर जाते और गेहूं होल से गेहूं को डालते और दूसरी तरफ की सीढ़ियों से नीचे आ जाते।
इस golghar की अनाज भंडारण की कैपेसिटी 1400 टन बताई जाती है, मगर ये कहा जाता है कि इसको कभी पूरा नहीं भरा गया। और इसको पूरा ना भरने का कारण जो था वो इसका एक कंस्ट्रक्शन डिफेक्ट था, जिस जो कि इसके गेट जो हैं ये अंदर की तरफ खुलने की बनाए गए हैं। जी हाँ, इसके जो गेट है वो अंदर की साइड खुलते हैं, जिसके कारण अगर हम इसको पूरा भर देंगे तो हम गेट को खोल ही नहीं सकते, इसलिए इसको कभी इसकी पूरी कैपेसिटी तक भरा ही नहीं गया। golghar के ऊपर का जो गोल है, गोल हिस्सा है, उसका लगभग तीन मीटर का हिस्सा ईंटों से नहीं, बताते हैं पत्थरों से बनाया गया था। 2013-14 में बताते हैं कि इसका दोबारा से रेस्टोरेशन किया गया था इस बिहार सरकार ने, और फिर उसके बाद ये लोगों के लिए खोला गया था। उस टाइम में लोगों को ऊपर छत पे टॉप पर जाने दिया जाता था, पर अब सीढ़ियाँ बंद हैं, अब नहीं जाने देते। और इसके अंदर बताया जाता था कि वो लेज़र शो भी किया जाता था, पर अब वो भी बंद है। मैं आया था जब। बताया जाता है golghar के अंदर अगर आप कोई बात बोलते हैं तो वो आपकी आवाज़ लगभग 27 बार गूंजती है, इको करती है। कितना इंटरेस्टिंग है ना। इसके आसपास पार्क डेवलप किया गया है। इधर ये फाउंटेन एरिया है इधर, और एक साइड इसमें यहाँ पे आपके बच्चों के झूले हैं। लोग यहाँ आराम से आते हैं, घूमते हैं, थोड़ी देर बैठते हैं। टाइमिंग की कोई पाबंदी नहीं है यहाँ पे एंट्री पर। आप कित-, अंदर आने के बाद कितनी भी देर यहाँ आराम से बैठ सकते हैं, घूम सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो दोस्तों, प्लीज़ बताइए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। MUSAFIR CHAL by Aryan. Thank you.